2023 में 100 Objective होगा या 60 Objective होगा? inter matric परीक्षा जो bihar board कंडक्ट कराने जा रही है 2023 में, क्या उसमें 100 Objective होगा या 60 Objective होगा? लगातार छात्रों में संशय बना हुआ है। तो आज ये वीडियो देखने के बाद आपको दोबारा इस वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज यहाँ पे मैं क्लियर कर दूंगा कि इस बार 100 Objective पूछा जाएगा या 60 Objective पूछा जाएगा inter या matric का। ठीक है, तो फटाफट वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। क्या है bihar board का नया पैटर्न, पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा ताकि आपको सही और सटीक जानकारी यहाँ पे मिल सके। वो न्यूज़पेपर की कटिंग है जिसके कारण छात्र जो है परेशान हो गए हैं और सिर्फ और सिर्फ यही एक कटिंग है, इसके अलावा कोई भी न्यूज़पेपर में इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट नहीं देखने को मिला था। देखिए, इस न्यूज़पेपर में क्या कहा गया था कि matric और इंटरमीडिएट में जो वैकल्पिक प्रश्नों की संख्या है वो यहाँ पे घट जाएगी। ठीक है, इसमें यह बोला गया था कि अब 2023 का जो inter matric परीक्षा होगा, ठीक है, दो वर्षों से कोरोना से पठन पाठन बाधित रहा था, जिस वजह से, ठीक है, जो वैकल्पिक प्रश्नों की संख्या बढ़ाई गई थी अब जो है उसे कम किया जाएगा। ये यहाँ पे रीजन जो है वो यहाँ पे दिया गया कि अब जो 2023 एवं उसके बाद की वार्षिक matric एवं इंटरमीडिएट परीक्षा में बहुविकल्पिक प्रश्नों को यानी कि Objective प्रश्नों की संख्या कम होगी। बताया गया है कि matric में भी आपका 100 की जगह 60 और 80 के बदले 48। वहीं इंटरमीडिएट की बात की जाए तो यहाँ पे 100 की जगह 60 और 70 के बदले 42 Objective प्रश्न पूछे जाएंगे। ऐसा ये न्यूज़पेपर का अपडेट यहाँ पे कह रहा है। ठीक है, लेकिन आपको बता दें कि इसके अलावा bihar board के किसी भी ऑफिशियल वेबसाइट पे या bihar board का अपना यूट्यूब चैनल पे या bihar board के ट्विटर अकाउंट पे कहीं पे भी इसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है। यह अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। अगर ऐसा कुछ होता तो ये जो है सिर्फ एक न्यूज़पेपर में एक ही तरह का कटिंग बारे में नहीं होता, बहुत तरह के कटिंग आते, चाहे वो हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का होता, प्रभात खबर में होता, सभी न्यूज़पेपर में होता। लेकिन यूट्यूब पे जितनी वीडियो अवेलेबल है सभी में यही आपका कटिंग आपको दिखाया जा रहा है। ठीक है, और आपको बताया जा रहा है प्रश्नों की संख्या जो है यहाँ पे कम जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे देखना ये होगा कि इससे पहले bihar board सेंटअप एग्जाम लेगा और जो सेंटअप एग्जाम में जो आपका पैटर्न होगा वही आपका फाइनल एग्जाम में होगा। सेंटअप एग्जाम जो है वो आपका अक्टूबर के महीने में आपका लिया जाएगा। ठीक है, सेंटअप एग्जाम जो कि bihar board फाइनल एग्जाम से पहले लेती है और उसमें आपको क्लियर कर दिया जाएगा जो पैटर्न bihar board पूछेगी उसी पैटर्न पे फाइनल एग्जाम आपका लिया जाएगा। अब यहाँ पे छात्रों में कंफ्यूजन है कि 100 होगा या 60 होगा, तो जान लीजिए। ठीक है, bihar board कहीं भी ऑफिशियल इसका अपडेट नहीं दिया है। अगर इस न्यूज़पेपर पे बिलीव किया जाए तो ये इस न्यूज़पेपर के अनुसार जो है 100 की जगह 60 Objective और 80 के बदले 48 Objective और inter me 60 Objective 100 की जगह और 70 के बदले 42 Objective, यानी 2020 ठीक है, 2020 का जो पैटर्न था उसे वापस लाया जा रहा है इस पेपर की कटिंग के अनुसार, लेकिन bihar board कहीं ऑफिशियल ऐसा अपडेट जारी नहीं किया है। तो कुल मिलाकर आपको तैयारी जो है 100% करनी है, ठीक है, 100% अपने तरफ से पूरी तैयार रहें। देखिए Objective आपका 100 पूछे या आपसे यहाँ पे 60 Objective पूछे, इसके लिए घबराना नहीं है। आपको बिल्कुल 100% Objective पे भी फोकस करना है और सब्जेक्टिव पे भी फोकस करना है। पूछेगा तो सिलेबस ही पूछेगा ना, तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। आपकी इस चैनल पे क्लास भी Objective का शुरू किया जा रहा है और सब्जेक्टिव का भी, तो बिल्कुल इसके लिए घबराए नहीं आप लोग।